सुपेला फ्लाईओवर के नीचे सब्जियों की लोडिंग अनलोडिंग का कार्य किया जा रहा है। अन्य प्रदेशों से आए वाहन चालक फ्लाईओवर के नीचे सड़क पर वाहन पार्क कर रहे हैं। यातायात पुलिस इसे देखकर भी अनदेखा कर रही है।
chattisgarh के अलावा अन्य प्रदेशों से सुपेला सब्जी मंडी में सब्जियां लेकर पहुंचे वाहन चालकों ने सुपेला फ्लाईओवर के नीचे पार्किंग स्थल बना रखा है। यहां पर सब्जियों से भरे भारी वाहनों को पार्क कर स्थानीय छोटे लोकल वाहनों में सब्जियों की लोडिंग अनलोडिंग करने के कार्य को अंजाम दिया जाता है। इस कार्य की वजह से यातायात बाधित होने के साथ दुर्घटनाओं का अंदेशा भी बना रहता है। इस स्थान से 100 मीटर की दूरी पर यातायात विभाग का कार्यालय है। यहां पर ट्रैफिक कर्मचारी खड़े होकर दो पहिया वाहनों के दस्तावेजों को चेक किया करते हैं, लेकिन यही ट्रैफिक कर्मचारी नेशनल हाईवे में हो रहे लोडिंग अनलोडिंग के कार्य को देखकर भी अनदेखा करते हैं। पूर्व में ऐसे भारी वाहन चालकों पर यातायात पुलिस द्वारा कार्रवाई भी की गई थी, जिनके द्वारा नेशनल हाईवे में वाहनों को पार्क कर लोडिंग अनलोडिंग का कार्य किया जाता है। बावजूद इसके स्थिति जस की तस बन चुकी है। नेशनल हाईवे में सड़क के दोनों ओर ऐसी स्थिति देखने को मिलती है। durg से रायपुर मार्ग की ओर भी भारी वाहन चालकों द्वारा अपने वाहनों को नेशनल हाईवे में ही पार्क किया जाता है। इन वाहन चालकों को यातायात पुलिस से किसी तरह की कार्रवाई का भय नहीं है। नेशनल हाईवे में निरंतर सभी प्रकार के छोटे बड़े वाहनों की आवाजाही बने रहती है। ऐसे में नेशनल हाईवे को सब्जियों के लोडिंग अनलोडिंग का स्थान बना दिया जाने की वजह से यहां दुर्घटनाओं का अंदेशा बढ़ जाता है। यातायात के नियमों का उल्लंघन कर रहे भारी वाहन चालकों पर यातायात पुलिस क्यों मेहरबान है, यह समझ से परे है। ग्रैंड ACN news के लिए संजय दुबे।